हेलो वीडियो में आप सब लोगों को बताऊंगा कि Amazon Affiliate Account कैसे बनाया जाता है बड़े बड़े यूटुबर्स में से एक यूटुबर है मनोजदे जो अपनी हर वीडियो में डिस्क्रिप्शन में ऐसी Amazon Affiliate का लिंक लगाता है क्या आपके मन में भी सवाल आता है कि Amazon Affiliate लिंक लोग पर क्यों लगाते है क्या इनसे अर्मिंग होती है या नहीं होती है आज की वीडियो में ये भी डाउट आपका किलियर करूँगा प्लस में आपको ये भी बताऊंगा कि Amazon Affiliate अकाउंट कैसे बनाया सकते हो आप अपने लैप्तॉप से तो गाइस मैं आपको सबसे पहले यहाँ पर मनुजबे का अकाउंट दिखाता हूँ यहाँ देखो मैंने एक मनुजबे का अकाउंट ओपन कर रखा है अब आप आप नहीं देखो मैं इसकी वीडियो पर किलिक करता हूँ उसके description को open करता हूँ यहाँ देखो Amazon का account आपको सबके सामने नहां पर दिख रहा होगा Amazon के जितने भी link है सारे नहां पर आपको देखने को मिल रहोंगे क्या guys आपके मन में ये सवाल है इसमें ये कितना पैसा कमाते है guys इनको 10% मिलता ही मिलता है और 10% भाई बहुत होता है ये अपनी हर वीडियो में link लगाते हैं यूटूब allowed करता है उन्होंने अपनी terms and condition में भी बोलता है कि आप ऐसी affiliate link लगा के earning भी कर सकते हैं आप अर्णिक करते हैं साथ में आप affiliate से भी earning कर सकते हो make sure अगर आप कोई creator मेरी वीडियो watch कर रहा है तो यार आप amazon affiliate से भी अपने link को लगा लगा के लगा लगा के description में या share करके friends में Facebook पे share करो Insta की bio पे लगाओ WhatsApp पे group बना के आप share कर सकते हो बहुत साथी चीजे हैं यार जहां पर आप share करके Amazon affiliate से without invest on कर सकते हैं तो यह बहुत अच्छी opportunity है आप सब लोगों के लिए guys बिल्कुर आपका time waste नहीं करता हूँ मैं लेके चलता हूँ आपको पनी laptop की screen पर वहाँ पर समझाता हूँ कि कैसे Amazon affiliate का account open किया जाता है क्या process को आपको follow करना है और कितनी देर में आपका Amazon का account बनता है चलिए guys लेके चलता हूँ laptop की screen पर guys अब आपको मेरे laptop की screen दिखरी होगी आप क्या करना सबसे पहले Google को open कर लेना guys जैसी आप Google को open करोगे न जो जो step मैं follow करना हूँ वही step follow करना ठीक है यहां लिखता हूँ देखो मैं Amazon Affiliate Program guys आपको भी यही सर्च करना है यहां पर देखो second option आ गया है और यह first वाली जो website आएगी इस पर आपको guys click करना होगा फिर आगे का process में आपको बताता हूँ बिल्कुल ऐसे ही बिल्कुल step को follow करना Amazon Associate का देखो यहां पर ऐसा open हो क्या जाएगा इन्होंने बता रख का है sign up करो recommend करो और earn करो यानि कि भाई अपना account बनाओ लोगों को refer करो और आप यहां से earn कर सकते हो Amazon Affiliate का यह program है sign up का process कैसे करना है recommend कैसे करना है earn करने पे कितना commission मिलता है कितना पैसा मिलता है तो guys यह सारा आपके सामने दिख रखा है third step सबसे पहले देखो earn पे आपको 10% affiliate मिलेगा अगर किसी को भी आप refer कर रहे हो Amazon का link आपका link से अगर वो कुछ भी purchase कर रहा है या एक बार अगर link पे click कर लिया है तो वहां से आपको जो भी उसने एक लाग का परचेस करा या 100 रूपे का परचेस करा या 1000 का परचेस करा आपको 10% मिलेगा ही मिलेगा यहाँ पर आप देख सकते हैं recommend कर सकते हैं social media के किसी भी platform पे चाए कोई भी platform हो ऐसा है कि आपने जो link यहाँ पर डाला है उसी पर करोगे आप कहीं पर भी guys share कर सकते हो चलिए guys अब आपको मैं बताता हूँ कि भाई आप को कितना earn बतलम मिलता है कितना पैसा मिलता है तो अब वो चीज बताता हूँ यहाँ देखो आप कैसे तरीके से earn कर सकते हैं क्या program है इनका basically learn more पे यहाँ किलिक करता हूँ यहाँ आप देख सकते हो guys अगर आप जिन जिन प्रोडेक्ट्स को सेल करोगे यार प्रोडेक्ट्स बहुत सारे होते हैं किचिन के होते हैं मुवाइल फोन हो गए टेक के हो गए ठीक है ग्रोसरी का समान हो गया home decorate के हो गए laptop हो गए उनके according इन्होंने बता रखा है fix advertising का commission कितना percent मिलेगा 9%, 5%, 3%, 2%, 1% सारे products पे दे रखा है तो आपना भाई यह list देख लो इसका screenshot किलिक कर लो इसके according ही उन links को आप share करना social media के platform पे तो यह चीज़ आप समझ गए होगे अब मैं back चलता हूँ यहाँ पर sign up को option आपको देखने को मिलेगा तो सबसे पहले आपको क्या करना है sign up करना है अपना account अगर नहीं बना तो account बना ले बाकी मेरा तो account अल्रेडी बना हुआ है तो मैं उसको ही login करता हूँ आप अगर यहाँ पर direct login करोगे तो आपके सामने क्या problem आएगी यह भी दिखाता हूँ sign up करता हूँ और यहाँ पर अभी save कर लेता हूँ password को आपके सामने ऐसा notification आएगा यानि कि वो आपके notification भेजेंगे आपके mobile phone पे या email पे भेजेंगे SMS के थुरू भेजेंगे लेकिन गाइज notification नहीं आती है ठीक है मैंने बहुत try करा है गाइज notification आती ही नहीं है और मेरे साब से बहुत सारे users ऐसे हैं जो बड़े परेशान हो रहे हैं कि यहाँ notification नहीं आती तो हमें क्या करना चाहिए तो need help पे क्लिक करें यहाँ पर another way option मिलेगा continue customer service पे क्लिक करें और direct आपको पता है क्या करना है direct यहाँ पर अपना account login करना है sign up पे देखो मैंने क्लिक करा अपना account login पे क्लिक करा password डाला अगर password की दिक्कत हो रही है न get OTP पे क्लिक कर लेना ठीक है आपके mobile पे OTP आएगा OTP नहीं आता तो recent कर लेना देखो नीचे recent का आपके सामने option मिलेगा चलिए गाइस मेरे mobile पे तो OTP आ चुका है तो मैं फटाफट यहाँ पर OTP फिल कर लेता हूँ OTP देखो यहाँ पर मैं फिल कर चुका हूँ अब मैं यहाँ पर continue के इस पे बटन पे किलिक करता हूँ आपको भी यही करना है अब यहाँ देखो मेरा Amazon को जो account है वो यहाँ पर login हो चुका है जब आपका यहाँ पर account login हो जाए तो देखो आपको यहाँ पर करना क्या है next step क्या करना है ठीक है एक-एक step गाइस में detail में बता रहा हूँ देखो Amazon पे यहाँ किलिक करता हूँ उपर देखो आपको search का option मिलेगा देखने को यहाँ पर लिखो Amazon Affiliate Program सिब आपको यही चीज सर्च करना यहाँ देखो आपको देखने को मिल जाएगा थर्ड पे इस पे मैंने किलिक करा फर्स्ट आपको देखने को मिलेगा Amazon Associate इस पे आपको गईस किलिक करना है अब जैसी आप इस पे किलिक करोगे फिर sign up पे किलिक करें अब देखो जैसी आप sign up पे किलिक करोगे आपके सामने ऐसा open होके आ जाएगा अब देखो इसमें इनोंने 4 step दे रखे हैं कि अपना account का information दो फिर mobile app से इनको verified करो profile verified करो start करो अपना मतलब सब चीज इनोंने मतलब यह 4 step आपको complete करना है तो सबसे पहले account की information जो आपका Amazon का account है उसकी information देनी है अगर password आपका change करना है तो वो भी आप यहाँ पर change कर सकते है easy तरीके से बाकी guys जो जो चीज़े मैं यहाँ पर करता जा रहा हूँ वो ही वो ही चीज़े आप करें ठीक है अब आपको first पर आपको click करना है उसके बाद आप US के citizen हो तो भाई उस पर click करने बाकी नहीं हो तो वो share करें देखो मेरे YouTube का एक channel है यह आप देख सकते हो जिस पर आप video देख रहे हैं यह मेरे एक channel है इसका मैं link यहाँ पर guys copy करता हूँ link को copy करने के बाद मैं यहाँ पर share करूँगा देखो add करूँगा वो देखना आप यही पर ही मैं description में भी अपने links वगेरा डालूँगा Amazon के तो मैं यहाँ पर अपना link share करता हूँ तो यहाँ पर देखो यहाँ पर copy जो मैंने करा है उसको मैं यहाँ paste करता हूँ और add के बटन पर click करता हूँ यहाँ पर देखो मेरा एक YouTube channel का link हो चुका है paste तो अगर आपके पास multiple YouTube channel है तो वह भी आप add कर सकते हो देखो मैं दूसरा YouTube channel अपना open करता हूँ यह मेरा दूसरा YouTube channel है इसका भी काईस देखो मैं link यहाँ पर copy करता हूँ देखो link मैंने copy कर लिया है copy करने के बाद यहाँ पर ही paste करता हूँ तो आप multiple अपने channel multiple website add कर सकते हो देखो मैंने तीसरा अपना यहाँ पर YouTube चैनल open करा है इसमें भी guys देखो मैं link को copy करता हूँ और copy करने के बाद देखो वहीं पर Amazon के account पर जाके यहाँ पर देखो मैं paste करता हूँ तो आप अपना multiple YouTube channel अगर use करते हो तो एक ही आपको Amazon का affiliate का अपना बनाना है तो वो भी बना सकते हो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है अगर आपके पास mobile application है तो उसका URL भी आप add कर सकते हैं आपके पास अगर ऐसा problem हो रही है कोई website नहीं है कोई YouTube channel नहीं है तो आप यहाँ पर कोई भी लिंक ना शेयर करें कोई इशू वाली बात नहीं है ठीक है बाकी यहाँ पर देखो मैं next के बटन पर किलिक करता हूँ अब देखो second step complete हो चुका है बात आती है third step की तो यहाँ पर आपको अपनी एक store की ID यानि कि अपना एक नाम डाल दो या कुछ भी मतलब की जो आपके अधार कार्ड पे pen कार्ड पे, bank में, detail में जो नाम हो वो डाल सकते हो अब देखो यहाँ पर आपको problem क्या आएगी मैं यह भी चीज आपको बताता हूँ देखो मैं यहाँ पर step के click करता हूँ अब देखो यह problem आएगी अब यहाँ पर इनके पास alphabetic number में डालना पड़ेगा अब देखो आपने capital number डाल रखा है ना उसको small कर लो, अब उसके बाद space जो आपने दे रखा है उसको हटा दो, अब यहाँ पर देखो आपका user ID confirm हो गया अब description में आपको यहाँ पर लिखना क्या है अब देखो जो आपके YouTube वीडियो मैं तक पनी YouTube चैनल को खोलता हूँ यहाँ about section में जो मेरा description में लिखा पड़ा है ना इसको यहाँ से यहाँ तक मैं copy करता हूँ दुबारा affiliate के उस पर link पर जाता हूँ और वहाँ पर जाके ना देखो यहाँ पर सिफ paste कर दो जो आपके YouTube चैनल का है किसी भी YouTube चैनल का डाल सकते हो अगर आपके जो भी category है ना उस category का उठा के इसको आप यहाँ डाल सकते हो फिल कर सकते हो ठीक है अब आता है भाई primary topics के बारे में इसमें आपको देखो फिल क्या करना है आप अपनी चैनल की category के बारे में बताना है अब देखो मेरी computer software technology के ऊपर है जिसमें कि guys मैं यहाँ पर YouTube tips के regarding बात करता हूँ online learning के regarding मेरी बहुत सारे channel है ठीक है तो इन्स की regarding ही मैंने यह select करा है बाकी यहाँ पर आप others पर भी select कर सकते हो अगर आपकी category नहीं है तो देखो यहाँ मैंने second पर other पर select कर लिया आप दोनों पर भी other पर select कर सकते हो कोई issue वाली बात नहीं है अब जो आपकी category है उसी में आपको जैसे कि जो जो product आप sale करोगे जैसे कि मैं electronic के ही यहाँ पर product जादा तर sale करूँगा आप electronic हो गए मैं यहाँ पर computers के product यहाँ पर sale कर सकता हूँ अगर आप cloth करना चाते हो तो cloth कर दो ठीक है बाकी आप वो देख ले ना जिस पर ज़्यादा percentage मिल रहा है ना उसके according आप यहाँ पर select कर सकते हो बाकी इसके अलावा भी आप सारे product को sell कर सकते हो कोई issue वाली बात नहीं कोई mandatory नहीं कि जो जिस पर टिक कर रहे हो वही करोगे अब content website पर यहाँ किलिक करना यहाँ पर भी गाई इस पर किलिक करना बाकी यहाँ पर आपके पास next step मिलेगा देखने को इसमें भी गाईस देखो आपको करना क्या है इसमें देखो यहाँ पर जो जो step मैं कर रहा हूं ठीक है उस उस step को guys आपना follow करते हैं यहाँ पर other पर affiliate program पर मैं किलिक कर देता हूं मेरा और other भी है ठीक है अब यहाँ पर यह पूछ रहा है कि आपके पास और कोई से भी यहाँ पर program है जैसे कि blog category का है कौन कौन से उसका है तो मैं other पर य view आते हैं average view कितना आता है 500 आता है 5000 आता है तो उसके according आपर करना है तो यह सबसी ज्यादा रखना ठीक है मैंने सबसी high रख रखा है यह तो आप भी guys ऐसी stitch को high करके रखे ठीक है इससे ज्यादा भाई आपकी revenue पर फरक पड़ता है ठीक है अब यहाँ पर आपने यह फिल कर कर देना और यहाँ पर finish पर क्लिक कर देना ठीक है थोड़ी loading लेगा देखो third step complete हो चुका है यहाँ पर आपको associate ID मिलेगी इसको copy कर लेना या इसका screenshot खेंच लेना notes में save कर लेना WhatsApp पे save कर लेना कहीं पर भी save कर लेना बस save कर लेना ठीक है यह बहुत important है ठीक है associate program के लिए associate ID ह यह आपकी इसको याद रखना चलिए मैं अपना account यहाँ पर login करता हूं अब देखो यहाँ पर आपको इसमें tax information बढ़नी पड़ेगी new पर मैंने किलिक करा है यहाँ पर send OTP पर किलिक करता हूं अब मेरे पास यहाँ पर OTP आ चुका है OTP को fill करता हूं यहाँ देखो sign in पर म पर किलिक मत करना ठीक है इस चीच का दिहान लखना मैंने फड़ा-फड़ यहाँ पर देखो अपनी bank detail भड़ता हूं नाम अपना bank account number IFC code वगएरा यहाँ पर यह सब डालना और बिल्कुल correct और इसमें कोई ऐसा mandatory नहीं कि आपका private होना चाहिए या bank या आपका सरकारी होना इसा कोई mandatory नहीं है आप कोई सबी bank इसमें इसमें fill कर सकते हैं ptm bank को छोड़के ठीक है इसमें आप अराम से bank को fill करें और fill करने के बाद भाई recheck जरूर कर लेना फिर submit पे click करना recheck करने के बाद तो इस चीच का ध्यान लगना इसी bank में आपके पास पैसा आएगा ठीक है ज tax information देख रहे हो in complete अब इसको incomplete को complete करना है ठीक है tax information आपको यहाँ पर fill करनी है अब वो कैस से fill करोगे तो यहाँ अपना individual account है तो individual business है तो business पे click करें मेरा तो individual है ठीक है तो मैं individual पे यहाँ किलिक करता हूँ और बाकी इन option हो को मत छेड़ना यहाँ पर pen अपना number डाल देना pen number डाल देना ठीक है और बिल्कु सही सही डालना कोई ऐसा नहीं है कि कोई गलत गलत डाल दो फेक बिल्कु सही डालना ममी पापा का किसी का नहीं डालना अपना ही डालना ठीक है जिसके नाम पे आपका Amazon account बना है जो आपने bank account एड़ करा है वही डालना GST number MS, MID, ID यह optional में द पिनेचर करना है फुल नाम के साथ और देखो मैंने यहाँ पर capital में लिख दिया है यह देखो capital में इसको capital में मत लिखना इसको small में लिखना मैं बापिस करके यहां दुखा रहा हूं दुबारा से इसको small में लिखना ठीक है और फिर आज की date आ जाएगी और submit पे गाइस द अप्लोड कर देना बाकी अप्लोड लेटर पर किलिक करके यहाँ पर exit कर देना इंटर्विव वेगरे के लिख ठीक है अब आपका account जो है न Amazon associate का वो बन चुका है यहाँ देखो complete आ चुका है home पे देखो मैं किलिक करता हूं थोड़ा उपर करता हूं यहाँ देखो earning overview यहा products भी दे रखे हैं इनको आप डारेक्ट यहां से कर सकते हैं अपना लिंक वगेरा शेर कर सकते हैं social media के platform पे तो गाइस यह सब चीज तो आप समझ गए Amazon का account आपका बन गया अब देखो आपको share कैसे करना है यहाँ Amazon खोलता हूं मैं Google पे ठीक है share कैसे करते हैं वो जान ले Amazon नॉर्मल Amazon अपना फर्स्ट वेबसाइट आती है Amazon की इसको open करता हूं अब यहाँ पर चेक कर देना आपका account open है या नहीं है मेरा तो account open है फिर Amazon पे देखो मैं click करता हूं अब यह उपर search बार देख रहे हो यहाँ पर मैं लिखता हूं guys सिर्फ laptop अब देखो यह laptop लिख दिया अब इसका मैं लिंक लगाँगा अपने description में कैसे लगाँगे टेक्स पर यहाँ पर मैं click करता हूं देखो मैं इस टेक्स पर एक बार click करके आपको एक बार दिखा देता हूं यह आ गया हमारा generate हो गया affiliate का link अब इस link को guys आप description में share करें comment में share करें WhatsApp पे share करें everything कहीं भी social media के platform पे आप share कर सकते हैं so guys अब आप सब लोग समझ चुके होंगे कि कैसे Amazon affiliate का account बनाया जाता है और कैसे आपको अपने link को description में लगाया जाता है तो अब guys आपको क्या करना है पटाफट links उठाओ अपनी category के according और इन links को अपनी video के नीचे लगाओ या share करो WhatsApp पे, Telegram पे, Insta पे, Facebook पे हर जगा आप share करके अपना revenue generate कर सकते हो हर महीना हर महीना guys आपको भी यहाँ पर पैसा मिलेगा क्योंकि आपने जो step मैंने बता है है आपने भी अपना bank account add करा होगा तो आपके उसी bank account में पैसा time to time हर महीना पहुस करेगा तो guys इस video को इतना share करें इतना share करें जो भाई यही चीज़ सोच रहे हैं कि affiliate करके यानि कि refer करके आप कैसे पैसा कमा सकते हो कौन सा trusted platform है या Amazon से बढ़िया तो कोई platform नहीं है affiliate के लिए तो guys आप Amazon से भी अच्छी खासी earning कर सकते हैं तो guys इस video को make sure आप जरूर शेयर करेंगे जो यार अभी तक यही सोच रहे हैं कि यार रैफवर करके affiliate से बहुत सारे platform हो से आप कैसे earn कर सकते हैं तो यह सही channel है आप सब लोगों के लिए नीचे subscribe के वड़न के किलिक कर देना वीडियो पसंदा है लाइक जोर कर देना फुलाल के लिए इतना ही जैहर वन्हें बात रहे हो